कुछ लोग इस संसार में आते हैं केवल अपने लिए तथा जीवन की विभिन्न अवस्थाओं को पूरा करते हुए इस संसार से चले जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो औरों के लिए जीते और औरों के लिए ही मरते हैं। उनको अपने देश की मिट्टी से उतना ही प्रेम होता है जितना जन्म देने वाली माँ से। ऐसे महान लोगों में से एक थे महान krantikari महाबलिदानी चंद्रशेखर आज़ाद। उन्होंने देश की खातिर जो किया, इस बात की कहानी इतिहास का हर पन्ना कह रहा है। चंद्रशेखर आज़ाद का नाम आज़ाद कैसे पड़ा, इसकी भी एक मनोरंजक कहानी है। आज़ाद का जन्म तेईस जुलाई उन्नीस सौ छह को मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले के भाभरा नामक गांव में हुआ था। घर से नाराज होकर बारह वर्ष की अवस्था में वे घर से भागकर बंबई चले गए। पंद्रह वर्ष की अवस्था में बनारस पहुंचे और वहां संस्कृत भाषा का अध्ययन करने लगे। उसी समय महात्मा गांधी का असहयोग आंदोलन चल रहा था। स्वदेशी की भावना से प्रभावित हुए बगैर आजाद भी नहीं रह सके। परिणाम स्वरूप हाथ में झंडा लेकर जोशीले नारे लगाते हुए वो छात्रों के एक जुलूस में शामिल हो गए। पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत किया। मजिस्ट्रेट ने उनसे सवाल पूछना शुरू किया, तुम्हारा नाम? चंद्रशेखर ने कहा, आजाद। पिता का नाम? चंद्रशेखर बोले, स्वाधीन। मजिस्ट्रेट को लगा कि लड़का बहुत जिद्दी है। उसका अगला प्रश्न था, और तुम्हारा घर? चंद्रशेखर ने उसी कड़क भाषा में जवाब दिया, जेल खाना। अब तो मजिस्ट्रेट के गुस्से का पारा चढ़ गया। उसने आजाद को पंद्रह बेतों की सजा सुनाई। जेल के सामने खुले मैदान में आजाद ने Vande Mataram और महात्मा गांधी की जय के उद्घोष के साथ नंगी पीठ पर बेतों की मार सह ली और उफ तक नहीं की। ऐसे ही आज़ादी के दीवानों की कुर्बानियों से भारत की स्वाधीनता का इतिहास लिखा गया है। जेल से बाहर आने पर डॉक्टर संपूर्णानंद जी ने चंद्रशेखर को आज़ाद नाम से संबोधित किया। फिर इसी नाम से वे लोकप्रिय हो गए। बीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन लाहौर आया तो उसके खिलाफ प्रदर्शन हुआ। lala lajpat rai उस प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे थे। अंग्रेज पुलिस ने उन पर लाठियां बरसाई। लाला जी बुरी तरह घायल हो गए और सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को उनका देहांत हो गया। अब आज़ाद ने नई योजना बनाई। पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को मौका पाकर उस अंग्रेज अधिकारी को आजाद, भगत तथा बटुकेश्वर दत्त ने गोलियों से उड़ा दिया। आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को अंग्रेज सरकार को बौखला देने के लिए असेंबली की धारा सभा गैलरी में बम फेंका। इसमें भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव इनकलाब जिंदाबाद तथा bharat mata ki jai के नारे लगाते हुए पकड़े गए। उन्हें तेईस मार्च को फांसी दे दी गई। अब आजाद का खून खौल उठा। वे सहायता के लिए चीन जाने की तैयारी करने लगे। सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को चीन जाने के लिए alfred park में बैठकर अपने दोस्तों से विचारमग्न थे। एकाएक पूरे पार्क को पुलिस ने घेर लिया। आजाद ने अपने दोस्तों को भाग जाने को कहा। लंबे संघर्ष के बाद जब आजाद की पिस्तौल में अंतिम गोली थी, स्वयं को भी आजाद कर लिया। उनके अदम्य साहस व चातुर्य से डरकर आजाद के मृत शरीर को भी पुलिस ने लंबे इंतजार के बाद छुआ। देश और धर्म के लिए जीने वाला ये महान krantikari देश पर ही बलिदान हो गया। ओम शम। Jai Bharat, Vande Mataram.